हेलो दोस्तों मेरे नाव है अमित and I make apps तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत यहादा important है अगर आप application के business में आना चाहते हो और application के थ्रूप earning करना चाहते हो तो यह वीडियो लास्त तक जरूर से देखना आपको जरूर बहुत कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा तो बात कुछ ऐसी है दोस्तों अगर आप application का business start करना चाहते हो तो एक बात है जो कि आपको जरूर से इक्तम गार्ड बांद के याद रखनी चाहिए और ध्यान रखनी चाहिए जब भी आप कोई भी application development कर रहे हो तब वह यह है कि आपका earning source क्या रहेगा बहुत बार ऐसा होता है कि लोग क्या करते हैं मालों में बड़े-बड़े बिजनेस को कॉपी करने की कोशिशिद करते हैं कि जैसे वह अभी मतलब earning नहीं कर रहे हैं आभी केवल ग्रो कर रहे हैं वैसे हम भी करेंगे हम अपनी application को मॉनेटाइज करेंगे तो मेरे हिसाब से मेरे हिसाब से यह गल शुरूरी नहीं है कि day one से ही आपको मतलब पैसे आने शुरू हो जाएंगे या फिर कुछ भी होना शुरू हो जाएगा या फिर आप एक महीने में दो महीने में बहुत बड़ा तीर माल लोगे ऐसी बात नहीं लेकिन जब आपको अपने account में या फिर आप मालों एड्स के देखते हो आपको कुछ न कुछ earning हो रही है तो आप क्या करते हो आप motivated रहते हो आप उस application पर अच्छे से काम करते रहते हो और आपको मालूम है कि अभी मेरी अभी यह amount चोटा है लेकिन जब मैं इसको और ज्यादा promote करवा दूँगा और ज्यादा महीनत कर दूँगा इस प आपको पहली बात तो बहुत जादा resources चाहिए आपके पास पैसा रहने चाहिए देन दूसरी बात यह है कि आपके अंदर ठीक है कोई motivation रहे तो बहुत बार ऐसा होता है कि आदमी क्या हो जाता है demotivate हो जाता है जब तक उसको earning नहीं मिलती earning नहीं दिखती है तो demotivate हो जा कि मैं आपको बता देता हूं अगर आपकी कोई application है तो आप उसमें ads डलवाओ ads डलवाओ की मतलब ज्यादा से ज्यादा ads डलवाने की कोशिस करो उसमें ज्यादा से ज्यादा का मतलब यह नहीं है कि आप user का experience की खराब कर दो या फिक कोई policy को वायलेट कर दो मेरा बोलने का प्लेस हैं दो कि जहां पर हम ads को प्लेस कर सकते हैं ads लगा सकते हैं और उससे earning generate कर सकते हैं तो आप लोगों को यह चीज़ जरूर से ध्यान रखने चाहिए कि आप कैसे अपनी application में बगार user का experience खराब किये हुए और बगार user का experience खराब किये हुए और बगार कोई भी policy को व लिए application है कि आप वहां पर कुछ sell भी कर सकते हो तो आप यह भी चीज ध्यान रखो कि क्या कुछ ऐसे चीज है जो चीज़ आप sell भी कर सकते हो तो आप यह भी चीज ध्यान में रखो कि एक से ज़्यादा earning source रहेगा तो definitely आपका ज़्यादा कम होगा इस टाइप इस टाइप है और प्रोडक्स क्या रहते है लाइफ रहती है और कुछ चोटे-मोटे यह सरे चीजे रहते हैं डिजिटल गूड्स रहते हैं तो उसके थरूप मतलब कि अपनी में तो आपको आगया होगा जब भी आपको यह बिया बनाएंगे तो मौनिटाइजैसं का इसको सकते हैं और जब भी आप कोई भी ऐपलिकसा विगराने है तो डेवलपर से अच्छे से बात करें कि इसमें कौन-कौन से जगह जहां पर खाली छुट रही है जहां पर हम एड्स को प्रेस कर सकते हैं तो जादर जदा एड्स को प्रेस करने की कोशिस कीजिए ओके तो आइप को समझ में आ गया होगा कि मतलब कौन से ऐसी चीज है जिसकी वज़ा से आपकी एप्लिगेशन की ग्रोध जो है वह बढ़ सकती है और आप सक्षेस्फुल हो सकते है है एक के बिजनेस में तो आई होब कि दोस्तों आपको समझ में आ गए होगी यह सारी बातें तो आई होब कि आपको वीडियो भी अच्छा लगा है तो लाइक करो और इसी वीडियो देखनी के लब आप मारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना तो चलिए मिलते हैं आग कर्वार कर दो एक दो आए लागा है तो कि लिए को आदे टागल यगर रहा हैं एक कर दो आए है।